जय हिंद दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? आशा करता हूं बहुत ही अच्छे होंगे। आज से हम लोग polity स्टार्ट करने वाले हैं और polity में जो आज का हमारा टॉपिक है वो है भारत का संवैधानिक इतिहास। इसमें जो भी क्वेश्चंस लिए गए हैं सारे इंपॉर्टेंट और सिलेक्टेड हैं जो कहीं ना कहीं एग्जाम में पूछे गए हैं। तो चलिए वीडियो की शुरुआत करते हैं, देखते हैं पहला क्वेश्चन क्या है। पहला क्वेश्चन है, भीमराव अंबेडकर और महात्मा गांधी के मध्य 1932 में हस्ताक्षरित पुणे समझौते में क्या प्रावधान था? तो इसका जो राइट आंसर हो जाता है वो हो जाता है ऑप्शन डी, निम्न वर्गों के लिए आरक्षण सहित संयुक्त निर्वाचन क्षेत्र। पूना पैक्ट अथवा पूना समझौता जो हुआ था वो 24 सितंबर 1935 को महात्मा गांधी और भीमराव अंबेडकर के मध्य यरवदा सेंट्रल जेल में हुआ था। याद रखिएगा, ये भी कई बार एग्जाम में पूछा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सुमेलित कीजिए सूची ए और सूची दो। सूची एक में सूरत विभाजन, सांप्रदायिक अधिनिर्णय, सांप्रदायिक अधिनिर्णय, सर्वदलीय सम्मेलन, सर्वदलीय सम्मेलन और पूर्ण स्वराज का संकल्प। तो इसका जो राइट आंसर हो जाता है वो हो जाता है सूरत विभाजन। सूरत विभाजन जो हुआ था वो हुआ था 1905 में। फिर आता है सांप्रदायिक अधिनिर्णय। सांप्रदायिक अधिनिर्णय जो हुआ था वो हुआ था 1932 में, 1932 में। फिर आता है आपका सर्वदलीय सम्मेलन। सर्वदलीय सम्मेलन जो हुआ था वो हुआ था 1928 में। और फिर आता है आपका पूर्ण स्वराज का संकल्प। तो पूर्ण स्वराज का संकल्प जो लिया गया रखा गया था वो 1929 में। तो इसका राइट आंसर हो जाता है ऑप्शन बी। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। ए का चौथा, बी का तीसरा, सी का दूसरा, डी का पहला। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस अधिनियम द्वारा भारत के गवर्नर जनरल को अध्यादेश जारी करने की शक्ति प्रदान की गई? तो इसका जो राइट आंसर हो जाता है वो हो जाता है भारत भारत भारतीय परिषद अधिनियम 1861। भारतीय परिषद अधिनियम 1861 द्वारा 1861 द्वारा भारतीय गवर्नर जनरल को अध्यादेश जारी करने की शक्ति प्रदान की गई। चलते हैं नेक्स्ट, देखते हैं अगला क्वेश्चन क्या है। अगला क्वेश्चन है, सुमेलित कीजिए सूची एक को सूची दो से। सूची एक में है आपका अगस्त घोषणा, अगस्त प्रस्ताव, अगस्त संकल्प और प्रत्यक्ष कार्रवाई दिवस। सूची दो है आपका लॉर्ड लिनलिथगो, लॉर्ड मॉन्टेग्यू, मोहम्मद अली जिन्ना और महात्मा गांधी। तो इसका जो राइट आंसर हो जाता है वो हो जाता है अगस्त घोषणा। अगस्त घोषणा जो हुआ था लॉर्ड मॉन्टेग्यू के समय में। फिर आता है आपका अगस्त प्रस्ताव। अगस्त प्रस्ताव जो हुआ था वो हुआ था आपका लॉर्ड लिनलिथगो के समय में। फिर आपका आता है फिर आपका आता है अगस्त संकल्प। तो अगस्त संकल्प जो हुआ था अगस्त अगस्त संकल्प जो हुआ था वो हुआ था महात्मा गांधी के समय में। और फिर होता है आपका प्रत्यक्ष कार्रवाई दिवस। प्रत्यक्ष कार्रवाई दिवस जो जिनके जो जिसके जिम्मेदार थे वो थे मोहम्मद अली जिन्ना। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन है तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए। अगला क्वेश्चन है, रेगुलेटिंग एक्ट कब पारित किया गया? रेगुलेटिंग एक्ट कब पारित किया गया? तो इसका जो राइट आंसर हो जाता है वो हो जाता है 1773 में। 1773 ईस्वी में रेगुलेटिंग एक्ट पारित किया गया। क्या था रेगुलेटिंग एक्ट? तो रेगुलेटिंग एक्ट का जो उद्देश्य था भारत में ईस्ट इंडिया कंपनी की गतिविधियों को ब्रिटिश सरकार की निगरानी में लाना।
चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन है, भारत के गवर्नर जनरल को किस एक्ट के द्वारा अपनी समिति के निर्णय को अस्वीकार करने का अधिकार मिला? भारत के गवर्नर जनरल को किस एक्ट के द्वारा अपनी समिति के निर्णय को अब इस अस्वीकार करने का अधिकार मिला? तो इसका जो राइट आंसर हो जाता है वो हो जाता है सत्रह सौ छियासी का अमेंडमेंट एक्ट। सत्रह सौ छियासी का अमेंडमेंट एक्ट, इसके तहत भारत के गवर्नर जनरल को एक्ट के द्वारा अपनी समिति के निर्णय को अस्वीकार करने का अधिकार मिला। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन है, महारानी, महारानी विक्टोरिया को भारत की सामग्री कब नियुक्त किया गया? महारानी विक्टोरिया को भारत की सामग्री कब नियुक्त किया गया? तो इसका राइट आंसर हो जाता है ऑप्शन सी सत्रह सौ छिहत्तर ईस्वी में। सत्रह सौ छिहत्तर ईस्वी में महारानी विक्टोरिया को भारत की सामग्री घोषित किया गया। महारानी, महारानी विक्टोरिया जिनका जन्म हुआ था चौबीस मई अठारह सौ उन्नीस में, जिनकी मृत्यु हुई थी बाईस जनवरी उन्नीस सौ एक में, एक में। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन है, सामग्री विक्टोरिया ने अठारह सौ अट्ठावन की घोषणा में भारतीयों को बहुत सी चीजें, चीजें दिए जाने का आश्वासन दिया था। निम्न आसमा, निम्न आश्वासनों में से कौन सा ब्रिटिश शासन ने पूरा किया था? तो इसका राइट आंसर हो जाता है ऑप्शन बी, देसी राजवाड़ों की यथास्थिति बनाए रखी जाएगी। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन है, मिंटो मार्ले सुधार का उद्देश्य क्या था? मिंटो मार्ले, मिंटो मार्ले सुधार, सुधार का उद्देश्य क्या था? इसका राइट आंसर हो जाता है पृथक निर्वाचन प्रणाली। पृथक निर्वाचन प्रणाली मांटे मिर्लो सुधार का प्रमुख उद्देश्य था। मार्ले मिंटो सुधार का मुख्य उद्देश्य उदारवादियों को दीर्घभ्रमित कर राष्ट्रवादियों में फूट डालना तथा सांप्रदायिक निर्वाचन प्रणाली को अपनाकर राष्ट्रीय एकता को बनिष्ठ करना था। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन है, मार्ले मिंटो सुधार बिल किस वर्ष पारित किया गया? बहुत बार एग्जाम में पूछा गया क्वेश्चन है, मान-, मार्ले मिंटो सुधार बिल किस वर्ष में पारित किया गया? तो इसका राइट आंसर हो जाता है ऑप्शन बी उन्नीस सौ नौ में। उन्नीस सौ नौ में मांटे मिर्लो सुधार बिल पारित किया गया। भारतीय भारत परिषद अधिनियम उन्नीस सौ नौ, नौ या मार्ले मिंटो सुधार भारत परिषद अधिनियम उन्नीस सौ नौ को मार्ले मिंटो सुधार के नामों से भी जाना जाता है, क्योंकि इस समय मार्ले भारत सचिव एवं लार्ड मिंटो वा-, वायसराय थे। इन्हें दोनों के नाम पर इसे मार्ले मिंटो सुधारों की संज्ञा दी गई। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन है, मुसलमानों के लिए अतिरिक्त निर्वाचक मंडल प्र-, प्रारंभ में किसके द्वारा लाया गया? मुसलमानों के लिए अतिरिक्त निर्वाचक मंडल प्रारंभ में किसके द्वारा लाया गया? तो इसका राइट आंसर होता है मार्ले मिंटो सुधार उन्नीस सौ नौ के द्वारा। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन है, उन्नीस सौ नौ के इंडियन काउंसिल, काउंसिल एक्ट में किस भारत की व्यवस्था की गई थी? उन्नीस सौ नौ के इंडियन काउंसिल एक्ट में किस बात की व्यवस्था की गई थी? किस बात की व्यवस्था की गई थी? तो इसका राइट आंसर हो जाता है सांप्रदायिक प्रतिनिधित्व की। सांप्रदायिक प्रतिनिधित्व की उन्नीस सौ नौ के इंडियन काउंसिल एक्ट में बात की व्यवस्था की गई थी। 1909 ईस्वी में भारत शासन अधिनियम को भारत सचिव और वायसराय के नाम पर मार्ले मिंटो सुधार भी कहा जाता है। इसका निर्माण उदारवादियों को संतुष्ट कर, कर, करने के लिए किया गया था। लॉर्ड मिंटो को सांप्रदायिक निर्वाचन मंडल का पिता कहा जाता है क्योंकि इन्होंने इन सुधारों के माध्यम से पृथक निर्वाचन मंडल के सिद्धांत का प्रारंभ किया था। ध्यान रखिएगा, एग्जाम में इससे भी क्वेश्चन पूछ सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड सुधार में प्रावधानों का क्या सार था? मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड सुधार में प्रावधानों का क्या सार था? इसका राइट राइट आंसर हो जाता है प्रांतों में दोहरा शासन। प्रांतों में दोहरा शासन। अगर हम मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड सुधार में कुछ विशेषताओं की बात करें तो केंद्र में द्विसदनात्मक विधायिका की स्थापना, केंद्र में प्रत्यक्ष निर्वाचन व्यवस्था, प्रांतों में द्वैध शासन प्रणाली की शुरुआत, लोक सेवा आयोग का गठन, पहली बार महिलाओं को मत देने का अधिकार, केंद्रीय बजट को राज्य के बजट से अलग किया गया, या मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड में प्रमुख सुधार या विशेषताएं थी। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन है 1946 का कैबिनेट मिशन। 1946 का कैबिनेट मिशन तीन मंत्रियों में गठित था। निम्नलिखित में से इसका इसके सदस्य नहीं थे। 1946 का कैबिनेट मिशन तीन मंत्रियों में गठित था। निम्नलिखित में से कौन इसका सदस्य नहीं था? तो इसका राइट आंसर होता है लॉर्ड एमरी। लॉर्ड एमरी इसके सदस्य नहीं थे। 1946 में ब्रिटेन के प्रधानमंत्री एटली ने भारत में एक तीन सदस्यीय उच्च स्तरीय शिष्टमंडल भेजने की घोषणा की। इस शिष्टमंडल में विशिष्ट कैबिनेट के तीन सदस्य लॉर्ड पैथिक लॉरेंस, ये भारत सचिव थे, सर स्टेफर्ड क्रिप्स व्यापार बोर्ड के अध्यक्ष तथा आरबी अलेक्जेंडर, ये तीन आए हुए थे। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन है, कैबिनेट मिशन योजना के विषय में कौन सा सही नहीं है? कैबिनेट मिशन योजना के विषय में कौन सा नहीं सही नहीं है? तो उसका राइट आंसर हो जाता है ऑप्शन बी, पाकिस्तान की शुभकृति। पाकिस्तान की शुभकृति कैबिनेट मिशन योजना में ऐसी कोई बात नहीं की गई थी। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन है, भारत का संविधान लागू होने तक स्वतंत्रता के पश्चात इसका शासन किसके अंतर्गत चलाया गया? भारत के भारत का संविधान लागू होने तक स्वतंत्रता के पश्चात इसका शासन किसके अंतर्गत चलाया गया? तो इसका राइट आंसर हो जाता है 1935 के भारत सरकार अधिनियम के अनुसार। भारत 1935 के भारत सरकार अधिनियम के अनुसार भारत का संविधान लागू होने तक स्वतंत्रता के पश्चात इसके द्वारा ही शासन चलाया गया। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन है, अगला क्वेश्चन है, भारत भारत भारतीयों को वर्ष उन्नीस सौ सैंतालीस में सार्वभौम सत्ता सौंपने की योजना निम्न में से किस नाम से जानी गई? भारत भारतीयों को वर्ष उन्नीस सौ सैंतालीस में सार्वभौम सत्ता सौंपने की योजना निम्न में से किस नाम से जानी गई? तो इसका जो राइट आंसर हो जाता है वो हो जाता है माउंटबेटन योजना। माउंटबेटन योजना से संबंधित कुछ अन्य महत्वपूर्ण फैक्ट की बात करें तो माउंटबेटन योजना 3 जून उन्नीस सौ सैंतालीस को लॉर्ड माउंटबेटन द्वारा प्रस्तुत की गई थी। यह योजना भारत के जनसाधारण लोगों में माउंटबाटन योजना के नाम से भी प्रसिद्ध हुई। मुस्लिम लीग पाकिस्तान के निर्माण पर अड़ी हुई थी। विश्वस्ततापूर्वक कांग्रेस तथा सिखों द्वारा देश के विभाजन को स्वीकार कर लेने के बाद समस्या के हल के लिए लॉर्ड माउंटबेटन लंदन गए और वापस आकर उन्हें योजना प्रस्तुत की। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन, कौन सुमेल नहीं है?
कौन सुमेल नहीं है? तो इसका राइट आंसर हो जाता है option D Simon commission. Bharat विभाजन, साइमन कमीशन भारत विभाजन से कोई संबंध नहीं है, जबकि मार्ले मिंटो सुधार सांप्रदायिक प्रतिनिधित्व इसका राइट सही सही है। भारत सरकार अधिनियम 1945 स्वशासन ये भी सही है। कैबिनेट मिशन संविधान सभा का गठन मुख्य उद्देश्य था, ये भी सही है। तो ऑप्शन डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन है सुमेलित कीजिए। सूची एक है भारत सरकार अधिनियम उन्नीस सौ उन्नीस सौ उन्नीस, भारत सरकार अधिनियम 1935, मांटे मिर्लो सुधार 1909, भारत परिषद अधिनियम 1861, अधिनियम अठारह सौ अट्ठावन। इसको सुमेलित करना है सूची दो से, सूची दो से। तो इसका राइट आंसर हो जाता है, इसका राइट आंसर हो जाता है भारत सरकार अधिनियम 1919 जो हुआ था वो था प्रांतों में द्वैत शासन के लिए। फिर अगला आ जाता है भारत सरकार अधिनियम 1935, भारत सरकार अधिनियम 1935 ये सब प्रांतीय स्वायत्तता के लिए था। ठीक है, तीसरा है मांटे मिर्लो सुधार 1909, इसका राइट आंसर हो जाता है सांप्रदायिक निर्वाचन के लिए जिम्मेदार था। फिर आता है भारतीय परिषद अधिनियम 1861, ये जो है वो सती प्रथा का अंत इसमें था। और अधिनियम अठारह सौ अट्ठावन ये जो था ब्रिटिश शासन के शक्ति में आया हुआ था। तो इसका राइट आंसर हो जाता है ऑप्शन बी, ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन है अखिल भारतीय महासंघ स्थापित करने का प्रावधान कब शामिल किया गया था? अखिल भारतीय अखिल भारतीय महासंघ स्थापित करने का प्रावधान कब शामिल किया गया था? तो इसका राइट आंसर हो जाता है ऑप्शन ए भारत सरकार अधिनियम 1935 में। भारत सरकार उन्नीस सौ भारत सरकार अधिनियम 1935 में अखिल भारतीय महासंघ स्थापित करने का प्रावधान शामिल किया गया था। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन है निम्न में से किस अधिनियम ने केंद्र में द्वैत शासन प्रणाली को द्वैत शासन प्रणाली को स्थापित किया? तो इसका राइट आंसर हो जाता है भारत शासन अधिनियम 1935 के द्वारा। भारत शासन अधिनियम 1935 के द्वारा केंद्र में द्वैत शासन प्रणाली को स्थापित किया गया। प्रांतों में द्वैत शासन भारत सरकार अधिनियम 1919 से लागू किया गया तथा भारत सरकार अधिनियम 1935 के द्वारा समाप्त कर दिया गया। केंद्र में द्वैत शासन को लागू किया गया इसके तहत। चलते नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन है संघीय प्रणाली का पहला प्रयास भारत सरकार भारत सरकार अधिनियम द्वारा कब कब किया गया था? संघीय प्रणाली का पहला प्रयास भारत सरकार अधिनियम द्वारा कब किया गया था? तो इसका राइट आंसर हो जाता है ऑप्शन सी 1935 के द्वारा। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन है किस अधिनियम की प्रमुख विशेषता प्रांतीय स्वायत्तता थी? किस अधिनियम की प्रमुख विशेषता प्रांतीय स्वायत्तता थी? तो इसका राइट आंसर हो जाता है 1935, 1935 भारत भारत शासन अधिनियम 1935 के द्वारा। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन है भारत में सचिव का पद किसके द्वारा निर्मित किया गया था? भारत में सचिव का पद किसके द्वारा निर्मित किया गया था? तो इसका राइट आंसर हो जाता है भारत सरकार अधिनियम उन्नीस सौ अट्ठावन के द्वारा। भारत सरकार अधिनियम उन्नीस सौ अट्ठावन के द्वारा भारत में सचिव का पद निर्मित किया गया था।
चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन है, किस किस भारतीय किस भारत किस भारतीय अधिनियम के तहत पहली बार विधायिका में कुछ निर्वाचित प्रतिनिधित्व कुछ निर्वाचित प्रतिनिधित्व की मंजूरी दी गई? किस भारतीय अधिनियम के तहत पहली बार विधायिका में कुछ निर्वाचित प्रतिनिधित्व की मंजूरी दी गई? तो इसका राइट आंसर हो जाता है, इसका राइट आंसर होता है भारत सरकार अधिनियम 1909 के द्वारा, भारत सरकार अधिनियम 1909 के द्वारा। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन है, भारत सर, भारत शासन अधिनियम 1935 द्वारा स्थापित संघ में अवशिष्ट शक्तियां किसे दी गई थी? भारत शासन अधिनियम 1935 द्वारा स्थापित संघ में अवशिष्ट शक्तियां किसे दी गई थी? तो इसका राइट आंसर हो जाता है गवर्नर जनरल को। गवर्नर गवर्नर जनरल को भारत शासन अधिनियम 1935 द्वारा स्थापित संघ में अवशिष्ट शक्तियां गवर्नर जनरल को दी गई थी। तो यह था इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। अब आज के वीडियो से क्वेश्चन है, इसका राइट आंसर आप लोगों को कमेंट बॉक्स में बताना है। आज की वीडियो से क्वेश्चन है, मार्ले मिंटो सुधार बिल किस वर्ष में पारित किया गया था? मार्ले मिंटो सुधार बिल किस वर्ष में पारित किया गया था? कई बार कई बार एग्जाम में क्वेश्चन पूछा गया, तो इसका जो भी राइट आंसर होगा कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। साथ साथ में वीडियो कैसा लगा इसके बारे में भी जरूर बताइएगा। हाँ, अभी तक आपने वीडियो को लाइक नहीं किया है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल पर नए चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए, चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए। तो चलिए मिलते हैं एक नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।